Biology practice set series में आज की टेस्ट सीरीज है phylum coelenterata. इसके पहले फाइलम प्रोटोजोआ और फाइलम पोरीफेरा की टेस्ट सीरीज अपलोड हो चुकी है। अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, या फिर आप प्लेलिस्ट में जाकर के उन वीडियो को देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर एक है, most appropriate term to describe the life cycle of Obelia is. Neoteny नहीं होगा, अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन नहीं होगा, मेटामार्फोसिस नहीं होगा, तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? मेटाजेनेसिस होगा। क्यों होगा मेटाजेनेसिस? देखिए मेटाजेनेसिस क्या है कि जो phylum coelenterata के जो है कुछ एनिमल्स होते हैं उनमें क्या है कि अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन होता रहता है, यानी कि पीढ़ी एकांतरण होता रहता है, तो इसे ही मेटाजेनेसिस कहते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? मोस्ट अप्रोप्रिएट टर्म, तो यहाँ पर ये होगा मेटाजेनेसिस। क्वेश्चन नंबर टू है, Scyphozoa are characterised by thin mesoglea, thick mesoglea, absence of mouth या डोमिनेंट पॉलीपॉइड फेज। तो इसमें से जो साइफोजोआ होते हैं उनमें क्या है कि कोशिकाओं के दो स्तर होते हैं, ठीक है, और कोशिकाओं के दो स्तर के बीच में एक मध्य श्लेष्म स्तर का यानी कि मीजोग्लिया कहते हैं उसको, होता है। तो कह रहा है कि साइफोजोआ आर करेक्टराइज्ड बाई, इसका करेक्ट ऑप्शन होगा thick mesoglea. Question number three है, scientific name of sea fur is. Scientific name पूछ रहा है सी फर का, तो सी फर क्या है? सी फर जो है सम, इसी को हिंदी में बोलेंगे समुद्री समूर। तो sea fur is the common name of the fresh water marine hydrozoan Obelia. तो यहाँ पर ओबेलिया है कहीं पर, सी ऑप्शन पर है, ठीक है, तो सी ऑप्शन में होगा Obelia geniculata, correct option. Question number four है, which which of the following is not a coral reef. करा कि इनमें से कौन सा कोरल रीफ नहीं है। तो कोरल रीफ होती क्या है? कोरल रीफ जो होती हैं वो कैल्शियम कार्बोनेट की बनी हुई, ठीक है, कैल्शियम कार्बोनेट की बनी हुई विशेष प्रकार की एक संरचना होती है, और ये कई प्रकार की होती हैं। कौन कौन सी होती हैं? जैसे कि फ्रिंगिंग रीफ हो गया, बैरियर रीफ और एटॉल्स हो गया। तो ये जो फ्रिंगिंग रीफ है इसे कहते हैं तटीय प्रवाल भित्ति, तटीय प्रवाल भित्ति। और जो बैरियर रीफ है इसको कहते हैं प्रवाल रोधिका, ठीक है, प्रवाल रोधिका। और जो एटोल होते हैं इसे कहते हैं प्रवाल द्वीप द्वीप वलय, ठीक है। तो इसमें से जो लैगून्स होता है ये कोरल रीफ नहीं है, तो ये क्या होते हैं? एटोल्स के बीच में होता है ये, तो ये लैगून्स होगा करेक्ट ऑप्शन।
क्वेश्चन नंबर फाइव है, which of the following is a coelenterate. कह रहा है इनमें से कौन सा सीलेंट्रेट एनिमल है? Sea fan, sea cucumber, sea horse, sea lily. तो देखिए जो सी फैन है ना, इसको क्या कहते हैं? समुद्री पंखा, यानी कि इसको हिंदी में बोलेंगे समुद्री पंखा। और ये हो, ये किस एनिमल को कहते हैं? ये गॉर्गोनिया को कहते हैं, जो कि एक सीलेंट्रेट है। तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? सी फैन करेक्ट ऑप्शन होगा। और बाकी क्या है? बाकी ये है सी कुकम्बर, तो ये क्या है? ये एक इकाइनोडर्मेट एनिमल है। सी हॉर्स क्या है? ये एक कार्डेट्स एनिमल है। और सी लिली क्या है? ये भी एक इकाइनोडर्मेट एनिमल है। तो पूछ क्या रहा है? Coelenterata पूछ रहा है, तो ए ऑप्शन करेक्ट होगा, यानी कि sea fan. Question number six है, cyclops is the secondary host of hookworm, pinworm, guinea worm या राउंड वार्म। तो जो साइक्लोप्स होता है वो क्या है? एक इंटरमीडिएट होस्ट होता है, इंटरमीडिएट होस्ट ऑफ ड्रैकनकुलिएसिस, जिसे क्या कहते हैं? गिनी वर्म डिजीज कहते हैं। तो यहाँ पर जो है ये सी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, which one of the following is non parasitic animal. कह रहा है कि इनमें से कौन सा परजीवी जंतु नहीं है। तो पैर, परजीवी जंतु जो है मास्क, फीमेल मास्कीटो भी होता है और टेप वार्म भी होता है और लीच यानी कि जोंक भी होता है, जबकि सी एनिमोन नहीं होता है। ये क्या है? ये एक सीलेंट्रेट एनिमल है और ये परजीवी नहीं है। ये जानते हैं क्या होता है? ये एक सहभोजी की भांति रहता है। सहभोजी का मतलब, सहभोजी का मतलब है कमेंसलिज्म। जो कुछ गैस्ट्रोपोड मोलस्क होते हैं ना, तो उनके जो खाली पड़े खोल होते हैं उनसे ये जुड़ा रहता है, तो सी एनीमोन होगा। क्वेश्चन नंबर एट है, which one of the following is called dead man's finger. तो मृत मनुष्य की उंगलियां किसे कहते हैं? तो ये कहते हैं एल्सायोनियम को। बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा, एल्सायोनियम। इसकी जो संरचना होती है वो ऐसा लगता है कि जैसे मृत मनुष्य की उंगलियां हों। और देख लेते हैं ये कोरेलियम क्या है? ये लाल मूंगा कहते हैं इसको, ठीक है। और फाइसेलिया ये क्या है? पुर्तगीज मैन ऑफ वॉर। और ट्यूबीपोरा क्या है? ट्यूबीपोरा को कहते हैं आर्गन पाइप, प्रवाल। तो कह रहा है कि डेड मैन फिंगर, तो ये है Alcyonium, B option. Question number nine, question number nine कह रहा है नाइडेरियंस आर, नाइडेरियंस क्या होते हैं? एसिलोमेट, साइजोसिलोमेट, एंटेरोसिलस सिलोमेट या फिर स्यूडोसिलोमेट। तो ये होते हैं एसिलोमेट, ए ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा।
क्वेश्चन नंबर टेन है, the feeding zooids of Obelia are known a. कह रहा है कि जो फीडिंग जॉइट्स होते हैं ओबेलिया के, उनको क्या कहते हैं, किस नाम से जानते हैं? तो जानते हैं ये क्या होता है, ये पॉलिप्स होते हैं। ठीक है, पॉलिप्स क्या होते हैं, ये क्या करते हैं कि ये भोजन ग्रहण करने का कार्य करते हैं। तो यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट होगा। फिर है क्वेश्चन नंबर इलेवन, कह रहा है कि nematocyst are present in which of the following phylum, Coelenterata, Porifera, Echinodermata या फिर कह रहा है कि एनेलिडा। तो हमें पता है कि जो निमेटोसिस्ट होते हैं वो किस में पाए जाते हैं, सीलेंट्रेट में पाए जाते हैं, सीलेंट्रेट एनिमल। इसमें क्या होता है कि एक हिप्नोटॉक्सिन, ठीक है, एक हिप्नोटॉक्सिन नामक जहरीला तरल पदार्थ भरा होता है। तो निमेटोसिस्ट की सहायता से ही हाइड्रा अपना क्या करता है, शिकार करता है और अपनी सुरक्षा भी करता है। तो यहाँ पर ऑप्शन है ए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, कॉमन नेम ऑफ कह रहा है फंजिया। फंजिया का साधारण नेम पूछ रहा है, तो फंजिया का साधारण नेम क्या है, मशरूम कोरल है। ए ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। Question number thirteen, diploblastic acoelomate condition of found in. कह रहा है कि जो डिप्लोब्लास्टिक अगुहिक अवस्था होती है वो किसमें पाई जाती है, अर्थवॉर्म में, एस्कैरिस में, सी एनीमोन में या प्लेनेरिया में। तो जो डिप्लोब्लास्टिक का मतलब जानते हैं क्या होता है, उन जंतुओं को कहते हैं जिनमें क्या है, दो जर्म लेयर पाई जाती हैं। ठीक है, दो जर्म लेयर्स पाए जाते हैं, एक्टोडर्म और एंडोडर्म। एसिलोमेट वह अवस्था होती है जब सीलोम गुहा क्या होती है, एब्सेंट होती है। ठीक है, तो इसमें पूछ क्या रहा है कि डिप्लोब्लास्टिक अगुहिक अवस्था पाई जाती है किसमें, सी एनिमोन में। सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर अगला है, which of the following group of coelenterate shows maximum polymorphism. सबसे ज़्यादा जो है कह रहा है कि बहुरूपता कौन सा प्रदर्शित करता है, कौन सा ग्रुप। तो इसमें से जो सबसे ज़्यादा बहुरूपता होता है ना वो होता है हाइड्रोजोआ। सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। देखिए, किसी एक ही जाति में एक से अधिक प्रकार के जंतुओं या जॉइट्स का पाया जाना, ठीक है, या जॉइट्स का पाया जाना पॉलीमॉर्फिज्म कहलाता है। और हाइड्रोजोआ में जो मिलने वाला यह क्या है, एक प्रमुख लक्षण है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कह रहा medusa of Obelia differs from Aurelia in having. Obelia का जो मेड्यूसा है ऑरेलिया से निम्न प्रकार से भिन्न होता है। किस प्रकार से भिन्न होता है? जनद होते हैं यानी कि गोनाइड्स में, टेंटिकल में, रोपेलियम में या टेंटाकुलासिस्ट होता है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? इसका करेक्ट ऑप्शन होगा रोपेलियम होता है। रोपेलियम है क्या ये? ये एक सेंस ऑर्गन होता है ना रोपेलियम। सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा।
क्वेश्चन नंबर अगला है, the body organisation in hydra is. कह रहा है कि बॉडी ऑर्गेनाइजेशन जो हाइड्रा का है वो किस प्रकार का होता है? Tissue grade, organ grade, cellular grade या एसेलुलर ग्रेड। तो इसमें होता है टिश्यू ग्रेड, यानी कि ए ऑप्शन करेक्ट होगा, टिश्यू ग्रेड। शारीरिक संगठन यानी कि ऊतकीय स्तर का होता है। क्वेश्चन नंबर अगला है, व्हाट इज निमेटोसिस्ट। तो अभी हमने पढ़ा था कि यानी कि हिंदी में इसको बोलेंगे दंसिका। दंसिका क्या है? तो निमेटोसिस्ट में अभी हमने पढ़ा कि एक हिप्नोटॉक्सिन नामक एक जहरीला तर, तरल पदार्थ भरा होता है और इसकी सहायता से हाइड्रा क्या करता है, अपना शिकार करता है और अपनी सुरक्षा भी करता है। तो कह रहा है कि ये है क्या, एक कंप्लीट सेल है, ऑर्गन ऑफ बॉडी है, पार्ट ऑफ सेल है या ग्रुप ऑफ सेल्स है। तो ये है पार्ट ऑफ सेल, ठीक है, तो ये सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा, part of cell. Question number अगला है, the gastrula of hydra is known as stereogastrula because it is. तो ये है इनकैप्सुलेटेड, टू लेयर्ड, होलो या सॉलिड। खोखला होता है या ठोस होता है, दो लेयर होते हैं या इनकैप्सुलेटेड होता है। तो इसमें जो है ये क्या होता है, सॉलिड होता है, ठीक है, ठोस होता है, डी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर अगला है, regeneration in hydra occurs by. Hydra में कह रहा पुनर्जनन किस प्रकार से होता है? अभिरूपांतरण में, संरचना विकास में, मार्फोलैक्सिस से या अभिरूपांतरण तथा संरचना विकास में। तो इसमें से जो हाइड्रा होता है ना, उसमें जो है क्या होता है कि जब एक छोटे से भाग से, जब एक छोटे से भाग से क्या है कि संपूर्ण जीव का निर्माण हो जाता है, तो वो होता है मार्फोलैक्सिस। तो ये कहलाएगा सी ऑप्शन, ठीक है, पुनर्जनन यानी रीजनरेशन मार्फोलैक्सिस से। क्वेश्चन नंबर अगला है ट्वेंटी, हाइड्रा के निमेटोसिस्ट में पाया जाने वाला विषैला पदार्थ। अभी हमने पढ़ा था ना, क्या होता है ये, हिप्नोटॉक्सिन होता है, तो ए ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, which of the following animals has a nervous system but no brain. निम्न में से किस जंतु में तंत्रिका तंत्र पाया जाता है किंतु मस्तिष्क नहीं होता है? अमीबा, हाइड्रा, कॉकरोच, अर्थवर्म। तो जो हाइड्रा होता है उसमें अनपोलराइज्ड नर्व सेल्स का एक तंत्रिका जाल होता है जो कि एक अल्प विकसित नर्वस सिस्टम का निर्माण करता है। तो इसमें क्या होता है, मस्तिष्क नहीं होता है, ठीक है, इसमें क्या है कि मस्तिष्क नहीं होता है, तो बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा, हाइड्रा।
क्वेश्चन नंबर ये क्या था, 21, ट्वेंटी नंबर टू, ट्वेंटी टू कह रहा है कि हाइड्रा की किन कोशिकाओं को भ्रूणीय आरक्षण कहा जाता है? Which cells in hydra are called embryonic reserve? उपकला पेशी कोशिकाएं, अंतराली कोशिकाएं, ग्रंथि कोशिकाएं या फिर ग्रंथिल पेशी कोशिकाएं। तो इसमें से क्या है कि जो अंतराली कोशिकाएं होती हैं वो टोटीपोटेंट होती हैं। बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। टोटीपोटेंट का मतलब अर्थात इन कोशिकाओं का रूपांतरण किसी भी दूसरी अन्य प्रकार की कोशिकाओं से हो सकता है, अतः इन्हें एम्ब्रियोनिक रिजर्व कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 23, हाइड्रा सभी प्रकार के कह रहा है खाद्य पचा सकता है इसे छोड़कर, फैट, शुगर, स्टार्च, प्रोटीन। तो हाइड्रा जो है पाचन, हाइड्रा में जो पाचन होता है ना वो क्या होता है, इंट्रासेलुलर, ठीक है, इंट्रासेलुलर तथा एक्स्ट्रासेलुलर, यानी कि दोनों प्रकार से होता है। तो यह स्टार्च का पाचन नहीं कर सकता है क्योंकि इस, इसके पाचन से संबंधित जो एंजाइम्स होते हैं वो इसमें होते ही नहीं है। तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, स्टार्च होगा, C option. Question number 24, body cavity of hydra is, body cavity जो हाइड्रा की होती है वो किस प्रकार की होती है, प्लास्टोसील, सीलोम, सिलेंट्रॉन या हाइड्रोसील। तो ये होती है सिलेंट्रॉन, यानी कि सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। 25 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि इफायरा, इफायरा जो लार्वा है is found in the life cycle of, किसके जीवन चक्र में इफायरा लार्वा पाया जाता है, ओरिलिया, ओबिलिया या फिर फाइसेलिया या फिर एडेम्सिया। तो इसमें से जो एफायरा लार्वा होता है वो हमें पता है कि ऑरेलिया में पाया जाता है, ठीक है। ऑरेलिया की जो लाइफ साइकिल होती है ना उसमें ये एफायरा लार्वा पाया जाता है। तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा, करेक्ट ऑप्शन इसमें होगा A number. Question number 26, in Aurelia rhopalium is a complex structure of, तो इसमें से कह रहा है कि 2 sense organs, 3 sense organs, 4 sense organs या फिर 5 सेंस ऑर्गन्स। तो इसमें से जो ऑरेलिया होता है ना उसमें रोपेलियम क्या है, एक जटिल संरचना होती है, ठीक है। तो इसमें से जो रोपेलियम एक जटिल, तो इसमें क्या कह रहा है, 5 संवेदी अंगों की रोपेलियम ऑरेलिया की एक संवेदी संरचना है। पूछ रहा है ना कि किस टाइप का है ये स्ट्रक्चर, तो 2 सेंस है, 3 सेंस है, 4 है, तो 5 है, तो इसका डी ऑप्शन सही होगा, 5 sense organs. Question number 27, Portuguese man of war is, Portuguese man of war ये किसको कहते हैं, तो ये फाइसेलिया को कहते हैं, ठीक है, डी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा।
क्वेश्चन नंबर 28, ओबेलिया के मेटाजेनेसिस के संबंध में निम्न में से कौन सही सुमेलित है? Regarding metagenesis in Obelia which one of the following is not correctly match. कौन सा कह रहा है सही सुमेलित नहीं है, ठीक है, कौन सा मैच सही नहीं कर रहा है? तो इसमें से देखिए जो गोनैंजियम है वो हैप्लॉइड स्टेज है, ठीक है। मेड्यूसा है वो डिप्लॉइड स्टेज है, ठीक है। प्लेनुला है वो सेक्सुअल स्टेज है, ठीक है। लेकिन जो हाइड्रेंथ या पॉलिप जो स्टेज है ना वो असेक्सुअल होता है, सेक्सुअल नहीं होता है। तो यहाँ पर कह रहा है कि कौन सा सही सुमेलित नहीं है, और नहीं क्या है, हाइड्रेंथ, यानी कि बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। पॉलिप या हाइड्रेंथ क्या होता है, असेक्सुअल स्टेज द्वारा मेड्यूसा बनता है और फिर मेड्यूसा में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन द्वारा पॉलिप बनता है। बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 29, 29 कह रहा है statocyst are found in, statocyst पाई जाती है किसमें, केचुए में, कॉकरोच में, ओबेलिया में या पैरामीशियम में? तो जो ओबिल, जो स्टेटोसिस्ट है ना वो क्या है कि ओबेलिया Coelenterata संघ का एनिमल है और इनमें स्टेटोसिस्ट नामक संतुलन अंग पाए जाते हैं। तो इसमें सी ऑप्शन करेक्ट होगा, ओबेलिया। क्वेश्चन नंबर है 30, मेटाजेनेसिस किस वर्ग के जंतुओं में देखने को मिलता है? यहाँ पे जो है क्लास पूछ रहा है कि मेंबर ऑफ क्लास, मतलब Coelenterata तो ठीक है पाया जाता है, लेकिन कह रहा है किस क्लास में पाया जाता है। तो इसमें जो है Coelenterata संघ के कुछ जंतुओं में असेक्सुअल तथा सेक्सुअल स्टेजेस का जो लाइफ साइकिल में क्या होता है, अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन पाया जाता है। तो इसे ही हमने अभी पढ़ा था कि मेटाजेनेसिस कहते हैं, ठीक है। तो सामान्यतः वर्ग हाइड्रोजोआ के जंतुओं में मेटाजेनेसिस देखने को मिलता है, तो ए ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। 31, planula larva occurs in the life cycle of, तो इसमें कह रहा है कि प्लैनुला लार-, लार्वा जो है किसके जीवन चक्र में मिलता है, हाइड्रा के, ओबेलिया के या कॉम्ब जेली के या इकाइनोकोकस के? तो जो प्लैनुला लार्वा होता है ना वो ओबेलिया में पाया जाता है, तो यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट होगा। Statocyst is the organ of, statocyst अंग है, क्या है ये, डिफेंस का है, अटैक का है, बैलेंस का है या केमो रिसेप्शन है, यानी रासायनिक संवेदना ग्रहण करने का है। तो ये जो है हमें पता है कि ये बैलेंस का होता है, यानी कि संतुलन का। सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। 33, sensory cell of Obelia is, Obelia की संवेदी कोशिका पूछ रहा है कि कौन सी होती है, पिनाकोसाइट्स, कोइनोसाइट्स या कोलेनसाइट या फिर लिंथोसाइट। तो इसमें से जो है जो लिथोसाइट्स नामक ये कोशिकाएं हैं ये स्टेटोलिथ या ओटोलिथ नामक पदार्थ, पदार्थ स्रावित करती हैं और ये क्या करती हैं, ये जो है संतुलन का कार्य करती हैं, ठीक है। तो इसमें से डी ऑप्शन करेक्ट होगा।
क्वेश्चन नंबर 34 है, ओबेलिया मेड्यूसा इज, जो ओबेलियन मेड्यूसा है वो कह रहा है किस प्रकार का होता है? सर्वाहारी होता है, मांसाहारी, शाकाहारी या अपर्दाहारी? तो इसमें से जो ओबेलियन मेड्यूसा है वो कॉर्निवोरस होता है। Medusa is carnivorous and feed on plants. तो इसमें से सी ऑप्शन करेक्ट होगा इसका, कॉर्निवोरस, मांसाहारी। क्वेश्चन नंबर 35, बहुरूपी प्राणी है, पॉलीमॉर्फिक एनिमल कह रहा कौन सा है? हाइड्रैक्टीनिया है, हाइड्रा है या ट्यूबिपोरा है या मेट्रीडियम है। तो जो हाइड्रैक्टीनिया है इसकी कॉलोनी में क्या होता है? विभिन्न प्रकार के पॉलिप सदस्य होते हैं। ठीक है, विभिन्न प्रकार के क्या है इसमें पॉलिप के जो है सदस्य होते हैं, जैसे गैस्ट्रोजॉइड्स, डेक्टाइलोजॉइड्स, टेंटेकुलोजॉइड्स, स्केलेटोजॉइड्स तथा गोनोजॉइड्स। इसलिए इसे क्या कहते हैं? पॉलीमॉर्फिक एनिमल्स कहते हैं। तो यहाँ पर ए ऑप्शन सही होगा, हाइड्रैक्टीनिया। 36, 36 कह रहा है पॉलीमॉर्फिज्म इज सीन इन, पॉलीमॉर्फिज्म जो है किस में पाई जाता है, किस में देखा जाता है? तो हमें पता है कि ये Coelenterata में देखा जाता है, है ना, बहुरूपता। तो बहुरूपता मीन्स क्या होता है? जंतुओं के शरीर जो है कई रूप में देखे जा सकते हैं, जैसे पॉलिप और मेड्यूसा। तो इसलिए जो है ये ए ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। 37 नंबर कह रहा है कि कोरल चट्टानें कौन से जंतु बनाते हैं? Coral reefs are formed by. तो इसमें से कह रहा है कि मोलस्क, इकाइनोडर्म्स या प्रोटोजोन या सीलेंट्रेट। तो जो कोरल रीफ्स होते हैं ना वो सीलेंट्रेट के जंतु बनाते हैं। तो इसमें से डी ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक है, कोरल रीफ अभी हमने पढ़ा था ना कि ये क्या होती हैं, ये कैल्शियम कार्बोनेट की बनी हुई विशेष प्रकार की संरचना होती है। 38 नंबर कह रहा है which of the following is not a coral. इनमें से कह रहा है कौन कोरल नहीं है? पेनाइटुला, ट्यूबिपोरा, आक्यूलिना या साइनिया। तो इसमें से पिनाइटुला, ट्यूबिपोरा और आक्यूलाइना ये क्या है? ये एक प्रकार के कोरल हैं। और पूछ क्या रहा है कि कोरल नहीं है, तो इसमें से जो साइनिया है ये कोरल नहीं है। तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? डी ऑप्शन करेक्ट होगा। 38 हो गया। 39 नंबर, यदि हाइड्रा को दो भागों में काटकर विभाजित कर दिया जाए तो क्या होगा? वो रिजनरेट होकर के दो छोटे हाइड्रा बना लेगा, रिजनरेट नहीं करेगा, बहुत से हाइड्रा बना लेगा या कोई नहीं। तो ये जो है रिजनरेट होकर के क्या करता है? दो छोटे हाइड्रा बना लेगा, ए नंबर। ठीक है, इसी को कहते हैं पुनरुद्भवन। हाइड्रा में क्या होता है? पुनरुद्भवन की क्षमता होती है, दो छोटे हाइड्रा बना लेगा, ए ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा।
क्वेश्चन नंबर है 40, हाइड्रा में रीजनरेट के प्रथम खोजकर्ता किसने डिस्कवर किया था इसको सबसे पहले, रीजनरेट को यानी कि पुनरुद्भवन को? हक्सले ने, लॉरेन ने, हाइमन ने या ट्रेम्बले ने? तो अब्राहम ट्रेम्बले ने इसको सबसे पहले सर्च किया था, डिस्कवर किया था, तो डी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 41, हाइड्रा है एक प्राणी, हाइड्रा जो है किस प्रकार का प्राणी है? Marine radial symmetry diploblastic, marine radial symmetry triploblastic, fresh water radial symmetry diploblastic, fresh water biradial symmetry triploblastic. तो जो हाइड्रा होता है वो क्या होता है? वो the presence of two layers of tissue makes the organism diploblastic. तो ये जो है सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा, फ्रेश वाटर, रेडियल सिमेट्री और डिप्लोब्लास्टिक। क्वेश्चन नंबर 42, हाइड्रा के शरीर में पाए जाने वाले हरे शैवाल का क्या नाम है? यूग्लीना, क्लेमाइडोमोनास, जूक्लोरेला या कोई नहीं? जूक्लोरेला एक सहजीवी शैवाल की भांति कार्य करता है, ठीक है, और ये हाइड्रा के क्या है, गैस्ट्रोडर्मल कोशिकाओं में रहता है, तो यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 43, हाइड्रा है, हाइड्रा क्या है? एकलिंगी है, द्विलिंगी है, या दोनों है, या नन ऑफ the above, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए कुछ जातियां होती हैं एकलिंगी और कुछ जातियां होती हैं द्विलिंगी, ठीक है, डायोसियस भी होते हैं, मोनोसियस भी होते हैं। तो यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट होगा कि बोथ, दोनों, ठीक है, दोनों। क्वेश्चन नंबर 44, हाइड्रा के श्वसन में ऑक्सीजन का ऊतकों को परिवहन होता है ट्रैकिया द्वारा, ट्रैकियोल्स द्वारा, डिफ्यूजन द्वारा या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो ये होता है डिफ्यूजन के द्वारा, विसरण के द्वारा। सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर है 45, कीमती लाल मूंगा या लाल कोरल किस जंतु से बनाया जाता है? ठीक है, तो इसमें से कह रहा है कि ट्यूबीपोरा, कोरेलियम या हेलियोपोरा या फंजिया। तो इसमें से जो आभूषण होते हैं ना, उसमें काम आने वाला जो मूंगा होता है वो क्या है? मूंगा या रेड कोरल कोरेलियम का अच्छी कंकाल होता है। तो यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट होगा, कोरेलियम। 46 नंबर कह रहा है सेल बाय द विंड या द लिटिल सेल के नाम से जाना जाता है किस एनिमल को? फाइसेलिया, वेलेला, ट्यूबीपोरा या पॉर्पिटा। तो इसमें से सेल बाय द विंड या लिटिल सेल के नाम से जाना जाता है किसको? वेलेला को जाना जाता है। तो यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट होगा, ये वेलेला।
क्वेश्चन नंबर 47 है, मस्तिष्क प्रवाल यानी कि ब्रेन कोरल कह रहा है कि कौन सा कहलाता है? तो इसमें से जो मिएंड्रिना है ये, ये ब्रेन कोरल कहलाता है। क्यों कहलाता है? क्योंकि जो इसकी संरचना होती है ना, उसमें जो फोल्ड होते हैं ये वलय, वो ऐसा लगता है कि जैसे मस्तिष्क में होते हैं। तो इसी प्रकार से इसको कहते हैं मस्तिष्क प्रवाल यानी कि ब्रेन कोरल। किसको कहते हैं? मिएंड्रिना को। ए ऑप्शन करेक्ट होगा। 48 नंबर कह रहा है सी पेन यानी कि पक्षी के पर के समान आकृति वाला क्या कहलाता है? तो इसमें क्या होगा कि इस प्रकार से ये, ये इस प्रकार से होता है इसमें, तो ये ऐसा लगता है कि जैसे पक्षी के पर के समान है ये, ये। तो ये कह रहा है कौन सा है एनिमल इस, इसको कहते हैं, ट्यूबीपोरा, एल्सायोनियम, कोरेलियम या पेनाटुला। तो ये होता है पेनाटुला, ठीक है। इसकी आकृति पक्षी के पर समान, इसे ही क्या कहते हैं, सी पेन भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 49, 49 नंबर कह रहा है कि कह रहा है कि ट्रू और फॉल्स, सत्य कथन पहचानिए। पॉलिप भोजन लेने, सुरक्षा, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन का कार्य करते हैं। मेड्यूसी लैंगिक जनन यानी कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का कार्य करती है। तो फिर कह रहा है कि ओनली फर्स्ट सही है या ओनली सेकंड सही है या दोनों सही हैं या दोनों गलत हैं। तो इसमें से देखिए जो पॉलिप है ना, जो भोजन लेता है, सुरक्षा और असेक्सुअल रिप्रोडक्शन का काम करता है। मेड्यूसी जो है लैंगिक जनन का कार्य करता है, यानी कि दोनों सही हैं। तो सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 50 है, 50, लैगून द्वीप कहा जाता है फ्रिंगिंग रीफ को, बैरियर रीफ को, एटॉल को या नन ऑफ द एबो, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें से देखिए ये कुछ इस प्रकार की संरचनाएं होती हैं ऐसे करके, ठीक है। ये तो यहाँ पर जो है ये हो गया एटॉल, ये हो गया एटॉल, और ये क्या हो गया, ये हो गया समुद्र, ठीक है, ये हो गया समुद्र। तो यहाँ के भाग को कहते हैं लैगून, ठीक है। तो लैगून द्वीप कहा जाता है किसको, एटॉल को। सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा।